हाई मेरा नाम रिश्यव पारिक है और आप देख रहे हैं टेक्नो व्लोगी इस वीडियो में हम बात करने वाले OnePlus 9RT के बारे में जो कि कुछी दिनों में इंडिया में लॉंच होने वाला है आपको बता दूँ कि यह चाइना में अल्रेडी लॉंच हो चुका है और इंडिया में अब इसकी बारी है यह स्मार्टफोन खास तोर पर चाइना और इंडिया के लिए ही डिजाइन है आपको ग्लोबल यह स्मार्टफोन नहीं देखने को मिलेगा तो अगर आप एक नया स्मार्टफोन खरीदने की सोच रहे हैं और आपको OnePlus 9RT के बारे में पता चला है तो जितनी भी information आज की date में उसके regarding internet पर है वो सब इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी including उसकी launch date और price के बारे में भी बात करेंगे सबसे पहले ही सबसे interesting topic यानि कि उसकी price के बारे में मैं बात करता हूँ 128GB ROM वाला base variant आपको 40,000 रुपए के आस पास starting देखने को मिल सकता है ये confirm है 49,000 रुपए हो जाएगा या फिर 41,000 रुपए हो जाएगा लेकिन ये जो तीन category इन ही के अंडर इसकी pricing जो है वो start होगी अब बात करें launch date के बारे में तो देखो अभी एक हफते पहले ये चाइना में launch हुआ है smartphone और उमीद है कि 15 से लेके 25 दिनों के बीच में वो इंडिया में भी इसे launch कर देंगे तो या तो आपको October के end में आपको ये smartphone देखने को मिल सकता है या November के starting में आपको इंडिया में ये launch हुआ मिल सकता है क्या है ऐसा खास OnePlus 9RT में ये upgraded version है 9R का जो कि कुछी महीनों पहले launch वाता है इंडिया में और इसमें basically देखो ज्यादा major change नहीं है जो अंतर है वो साफ है इसमें processor बहुत तगडा यूज़ किया गया है Snapdragon 888 5G processor यूज़ किया गया है 5 nanometer based ये इसकी key highlight है इसके साथ जो camera है उसमें भी improvement आपको दी गई है पहले 48 megapixel का Sony का IMX sensor यूज़ किया जा रहा था अब उसे 50 megapixel का कर दिया गया है इसके अलावा और ज्यादा कोई major changes नहीं है OnePlus 9RT के specifications के बार में बात करने से पहले आपको एक बात जरूर बताना चाहूँगा कि YouTube पर बहुत सारी ऐसी वीडियो मुझूद है जो कि unboxing बताएंगे आपको review बताएंगे बहुत सारी चीज़ां बताएंगे but mainly वो internet से iOS specifications ही है तो उन बातों पर आप ज़्यादा dependent ना हो जब तक कि smartphone इंडिया में ना आ जाए basically एक अंदाजा लगाया जाएगा own paper specification से कि यह smartphone कैसा हो सकता है own paper ही इसकी comparison की जाएगी जब तक यह smartphone market में नहीं आ जाता है और जो reviewers है वो यानि कि मेरे जैसे लोग जो है इसे unbox करके check नहीं करते, review नहीं करते, compare नहीं करते तक ज़्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि practical life is practical life oneplus 9RT जो है oneplus 9R का ही बड़ा भाई है बस एक आँक का फर्क है जैसे आइफोन में जो camera lenses को ऐसे टेडा करके तिर्चा करके लगा दिया गया है वहीं बस camera में थोड़ी सी design को tweak कर दिया गया और बना दिया गया oneplus 9RT oneplus 9RT में एक special edition भी देखा जा सकता है शायद उसे special edition में लाया जाए या नहीं लाया जाए इसका नहीं पता लेकिन जो texture है और charcoal के texture वाला अच्छी grip वाला एक version आ सकता है इंडिया में उसका देखते हैं वह launch होगा या नहीं होगा यह confirm नहीं है बट अगर होता है तो वह जरूर आप उस मतलब top priority पर रख सकते हैं वह version है ऐसा नहीं है कि lower body में ज्यादा weight है upper body में कम कर दिया गया तो weight distribution का अब यहां पर बहुत ही कमाल ध्यान रखा गया है और weight इसमें 200 gram है जो कि लगबग सारे flagship smartphones का होता है आजकल की performance येस performance बहुत मतलब dependent रहते हैं आदमे performance के उपर एक smartphone की performance अच्छी है तो मतलब सब कुछ अच्छा है ओल्मोस्ट सब कुछ अच्छा है तो इसमें अच्छी performance के लिए आपको top notch प्रोसेसर जो की है यहां पर यूज किया जा रहा है और इसी के साथ आपको LPDDR 5X RAM देखने को मिलेगी जो की market में latest version of high speed RAMs available है तो RAM की भी quality काफी अच्छी आपको यहां देखने को मिल रही है बात करें internal storage की तो UFS 3.1 storage देखने को मिलेगा जो की apps में switching बगएरा data transferring read and write speed को ultimate improve and secure बनाता है तो यह अच्छी बात है जो storage की quality है वो भी यहां पर आपको काफी दमदार देखने को मिलेगी अब कुछ लोगों को मैं बता दूँ जो की इसे compare कर रहे थे realme का GT Neo 2 है उससे तो यहां पर RAM जो GT Neo 2 में यूज की जा रही है वो LPDDR 4X RAM है 5 नहीं है तो यह उससे थोड़ा upgraded है दूसरा प्रोसेसर भी काफी अच्छा प्रोसेसर यूज क्या जा रहे है तो performance के मामले में GT Neo 2 जो है वो यहां पिछरता हुआ दिखाई देता है OnePlus 9RT के मुकाबले में on paper specifications में अब बात करते हैं एक और important मुद्दे के बारे में जो कि डिस्प्ले डिस्प्ले अच्छी होना बहुत ज जो कि काफी bright है तो आपका जो smartphone है वो दूब में भी आपको अच्छे results देगा डिस्प्ले जो है smartphone की वो काफी अच्छे bright results देगे रिफ्रेश्ट की बात करूं तो 120 Hz की refresh rate दे जा रही है जो कि काफी smooth बना देती है smartphone को और यहां पर एक अच्छी बात यह कि 600 Hz की touch sampling rate है जो कि इसके screen touch को यानि touch जो है screen का वो ultimate smooth अब 600 Hz मार्केट में top notch जो sampling rate है वो मानी जाती है तो उसे साब से इसके touch जो है वो काफी fast होनी चाहिए और वहीं इस display को protect करने के लिए Gorilla Glass V5 का protection यूज़ किया जा रहा है तो display के मामले में भी काफी दमदार specifications OnePlus 9RT के हमको on paper नजर आते हैं अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं camera department मेरे लिए इतना important नहीं है क्योंकि मैं DSLR on करता हूँ और अभी एक और नया मंगा लिया है जिसके unboxing में आपको जल्दी दिखा हुआ और यह surprise भी है जो पुराना वाला DSLR है 200D वो हो सकता है हम giveaway कर दें तो stay tuned for that और मैंने पिछली आपको 9R का giveaway बताया था उसका giveaway pending है अगली वीडियो में उसके results आ जाएंगे तो आपको देखना है अभी तक आपने अगर आपको नहीं पता उसके बारे में तो पिछली वीडियो में आप जाकर देख सकते हैं मैंने एक सवाल पुछा था उसका जवाब आया है और lucky winner एक त अगली वीडियो में हो जाएगी अपर camera department के हम बात करें तो कुछ खास improvement मुझे तो लगी नहीं लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ 9R में 28MP का IMX का जो sony का sensor था वो यूज़ किया जा रहा है और यहां पर OnePlus 9RT में 50MP का 1.7 aperture वाला अब आप पुछेंगे कि aperture क्या होता ह यह aperture value जितनी कम होगी उतना ही अच्छा है 1.7 अच्छा है 1.4 ठमाकेदार है 2.2 समझ गए होगे उसी हिसाब से aperture का ध्यान रखना आप जब भी कोई नया smartphone करी दें कि उसकी जो 50MP यहां पर primary lens है उसमें 1.7 aperture यहां पर OnePlus 9RT में है आगे बढ़ते हैं और ultra wide lens जो है 16MP का है और aperture 2.2 है समझी गए होंगे कि ultra wide lens के result इतना अच्छे नहीं आएंगे उसके बाद में 2 megapixel का यहां पर macro lens दिया जा रहा है जो कि सिर्फ नाम का है important चीज़ और बताना चाहूंगा यहां पर आपको EIS और OIS यानि Electronical Image Stabilization और Optical Image Stabilization उनों ही दी जाती है जो कि इसे हैं अच्छ अच्छा expectation मत रखना लेकिन अच्छा result आएगा selfie के लिए 16 megapixel का selfie shooter दिया गया है जिससे आप selfie ले सकते हैं च्किने च्किने स्मूज बैटरी गमार्टमेंट के बारे में बात करें तो यहां पर 1500 mH की बैटरी दी जाती है जिसे आप 65W के fast charging प्रिक के साथ चार्ज कर सकते हैं देखो इस smartphone में आपको जो OnePlus का Oxygen OS से दो नहीं मिलेगा बलकि Android 12 के साथ Color OS देखने को मिलेगा चुकि Oppo में इसके अंदर in-display fingerprint sensor भी है सो देट इस नाइस जो लोग इसे compare कर रहे थे OnePlus 9R से या Realme GT Neo 2 से तो देखो अगर हम price को side कर दें और बात करें सिर्फ performance की या scores की तो देखो N22 scores जो हैं वो इस smartphone की काफी बहतर है मतलब जो अपना OnePlus 9RT है वो Realme Neo G2 को पीछे चोड़ देता है यहाँ पर processor भी बहतर है RAM भी बहतर है और काफी चीज़ें और भी बहतर है मतलब कुछ कुछ चीज़ें इसमें काफी अच्छी दी गई हैं जिनसे performance के मामले में ज्यादा अच्छा हो सकता है लेकिन यह चीज ओन पेपर स्पेसिफिकेशन से जज़ की जा रही है उनके software optimization पर depend करता है कि चीज़ें कैसे हैंडल होंगी उमीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी helpful होगी जितने भी information वनप्लस 9RT के regarding internet पर मुझूद त्याज की date में मैंने सारी collect करके आपको इस वीडियो में provide करवाईए इस वीडियो को बनाने में काफी महनत लगी है तो बस आपको एक like करना है जिससे मेरा motivation अच्छा बना रहेगा और मैं ऐसे ही महनत करता रहा हूँगा इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाब मिलते हैं अगली वीडियो में till then bye bye